नमस्कार वीकेबिने उसके सुबा के प्रैम टाइम में आपका स्वागत है रुख करते हैं आज की हेडलाइन्स पर नागपर में महापरिनिर्वान दिवस पर दिख्षा भूमी पर पाबंदी नहीं नागरेकों को कोविन नियमों का पालन करना अनिवारे नागपर के मेडिकल मेयों और एम्ज में आउक्सिजन प्लान जल शुरू करने के अधिकारियों को निर्देश कोरोना के नए वेरियन के मदे नजर विभागिया एक जिलाधिकारी ने किया निरिक्षन और नागपर बासी या तयात नियमों का पालन करें नहीं तो जेब खाली करें लाइसन्स नहीं रहा तो पांच हजार लगेगा जुरूर्माना और अब खबरे विस्तार से आमबेटकर का अभिवादन करने के लिए नागरेक आ सकेंगे समारक समिती की ओर से कोविड नियमों का पालन कर अभिवादन किया जाएगा नागरेकों के लिए भी कोविड नियमों का पालन करना आविशक है महापरी निर्वान दिवस पर मुंबई स्मारक समिती स्थित चैते भूमी पर होने वाली भीड को ध्यान में रखकर सरकार ने फैसला लिया है इसलिए अब चैते भूमी पर प्रतिबंद लगाए गए हैं परंतु नागरिक महामानव का अभिवादन आमबेटकरी बौध समाज के विविद कर्स पाएंगे नागपर में यातायात नीमों का और लंगन करते हुए वाहन चलाते हैं तो सावधान हो जाएए क्योंकि अब यदी आपने ऐसा किया तो आपकी जे पर बोज पढ़ सकता है साथी तीन महीने तक वाहन का लाइसंस भी निलंबित होगा मोटर वाहन कानून के जर्माने की रकम में व्रिधी की गई बगेर लाइसंस की वाहन चलाने पर पहले एक हजार का जर्माना लगता था लेकिन अब यहर Cam 5000 हो गई है Seatbelt नहीं होने पर 200 जर्माना वाहन चलाते समय Seatbelt नहीं पहना तो एक हजार रुपे जर्माना लिया जाता था लेकिन अब इसे घटा कर 200 रुपे कर दिया गया है गुरवार को अधिकारियों की हुई आनलाइन बैठक में निर्ने लिया गया कि वाहन चलाते समय मोबाइल का इस्तिमाल किया तो पहले सभी वाहनों के लिए समान जुर्माना दिया जाता था लेकिन अब हर वाहन के लिए अलग-लग जुर्माना तै किया गया है मोटर वाहन कानून वर्ष परिवहन विभाग ने गुरवार को दुपहर में सभी आठीयों अधिकारियों की ऑनलाइन बैठक ली इसमें सभी अधिकारियों को कानून के अनुसार गुर्वार से ही कारवाई करने के आदेश दिये गए हेलमिट वब पी-उसी नहीं होने पर तीन महा तक लाइसंस निलंबित पहले बगएर हेलमिट वाहन चलाने वालों से पाथ सो रुपे जुर्माना वसूला जाता था इससे अनेक वाहन चालक जुर्माना दे कर निकल जाते थे अब जुर्माना तो नहीं बढ़ाया अगया लेकिन ऐसा करने पर वाहन का लाइसंस तीन महा के लिए निलंबित वहीं पी-उसी नहीं होने पर भी तीन महा के लिए लाइसंस निलंबित किया जाएगा बश 2019 में बदलावकर जुर्माने की रकम में वृधी की गई थी इस पर विबक्ष ने आपती जगाई थी जुर्माने की रकम बढ़ने से कुछ लोगों में बड़े पैमाने पर नाराज गी थी अब कोई चर्चा किये बगेर जुर्माने की कुछ रकमों में व अमक नए वेरियन की बढ़ती तहशक के बाद स्थानी प्रशासन भी हरकत में आ गया है। जिलावार्शे की योजना सहित अन्य योजनाओं से निधी उपलब्द करवाई गई है। अक्सिजन निर्मती के समन्द में वैदे की विभाग द्वारा तैकी गई कारेपधिती के रुसार हर सब तहां ऑक्सिजन आउडिट करना निवारे है। योग के लिए अल्ट्रा सॉनिक क्यामरा खरीदी के प्रस्ताफ के बारे में भी आदेश दिये गए। मेडिकल में दो ऑक्सिजन प्लांट लगाए गए हैं इसमें बिजली व्यवस्था का कारे दस दिन के भीतर पूर्ण करने को कहा गया। ऑक्सिजन प्लांट पूर्ण शम्ता से शुरू करने के लिए सम्मंद ठेकेदार को 17 दिसंबर तक का समय दिया गया है। सारवजिंग निर्बान कारे विभाग वविधित विभाग बिजली कनेक्शन जोरने का कारे पूर्ण करें। प्लांट की देखभाल के लिए बायो मेडिकल अभ्यानता की सेवा लेने का प्रस्ताव तैयार करने के निर्देश विभागी आयुकत ने दिये। कुरुना की नए वेरियन की देश्चत के बाद प्रशासन यात्रा करने के लिए वैक्सीन के दोनों डोज अनिवारी कर दिये हैं। जिन के इंद्रों पर अब तक इका दुका लोग वैक्सीन लेने आ रहे थे अब उनी के इंद्रों पर कर्वचारियों को फुरसत नहीं मिल रही। तीसरी रहर के आशंका के चलते अधिक से अधिक लोगों का वैक्सीनेशन करवाने के लिए शुरू किये गए घर घर दस तक अभियान ने भी एक महा में रिकॉर्ड बना लिया है। यहीं वैक्सीनेशन करवाया था। इसके बाद हर घर दस तक अभियान शुरू किया गया। वहीं दूसरी और नए वेरियंट ओमिक्रॉन के आने से अच्छानक खलबली मच गए जिसे अभियान में अब तेजी आई है। बताया जाता है कि नवेंबर में ही अभियान के तहर जहां 2,52,850 लोगों को पहला डोस दिया गया। वहीं 2,43,434 लोगों को दोनों डोस दिये गया। इसी तरह से अब मॉल्स, सफ़र और कारक्रमों में जाने के लिए दोनों डोस के अनिवारता होने से भी इसमें तेजी आई है। वक्त हो चला है चोटे से ब्रेका लेकिन बने रही है आप हमारे साथ। लाव यू दिपिका। बाई। सब जानना चाहते हैं। मेरा फेवरिट कालर। मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन। मेरी फेवरिट डिश। पर कोई यह नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूं। अरे यार। जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहांची जाता है। सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची। अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है। पर पंक भी तो मस्बूत होने चीए। जो देता है, Flywheel Aviation Academy Flywheel Aviation Academy एक ऐसा institute है जहां पर airlines and airport hospitality और tourism management, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे benefits आप पास सकने हैं Flywheel Aviation Academy One degree, three job opportunities Flywheel Aviation Academy Gives you a degree or diploma with a job Flywheel Aviation Academy 365 Gani Nagar L.A.D. College Square, beside करनाठिका बैंक नागपुर Break के बाद आपका फिर से स्वागत है कुंधाली पुलिस्थान अंतरगरत, कुंधाली नागपुर मार्क पर अमरावती से तेजरवतार में नागपुर के ओर जा रहे ट्रावल्स करीब 12 बजे बाजार गाउं डानपुल के सामने येरन गाउं टी पॉइंट पर आक्टिवा गाड़ी पर अर्विंद मिश्रा तथा दीपक घोर पड़े दोनों राजीव नगर, हिंगना निवासी यह बाजार गाउं के समीप अंबिका फार्म हाउस से अपना काम निप्टा कर नाकपुर की ओर जा रहे थे येरन गाउं टी पॉइंट पर जैसे ही आक्टिवा गाड़ी को नधाली नाकपुर लेन पर मुड़ी वैसे ही अमरावती से नाकपुर की ओर जा रही हर योम ट्रावल्स की अमरावती नाकपुर बस ने आक्टिवा को जबरदस टक कर मार दी जुर्गटना में आक्टिवा चालक अरविंद मिश्रा तथा दीपक घोरपड़े रोड पर फेके गए तथा गंभी रूप से गायल हो गए अरविंद मिश्रा तथा दीपक घोरपड़े को नाकपुर मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया जहां उपचार के दुरान दीपक घोरपड़े की मौत हो गई अक्टिवा चालक अरविंद मिश्रा का उपचार जा रही है कुंधाली पुलिस ने बस चालक सुनील अमरित्राव काकड़े राहट गाउं अमरावती निवासी खिलाप मामला दर्ज कर उसे गिरफतार कर लिया ताड़ुबा अंधारी टाइगर प्रजेक्ट में हाली में वनरक्षक स्वाती धुमाने की बागिन के हमले में हुई मृत्यू तथा इस तरह के हमलों में लगातार हो रही मृत्धी को लेकर उद्यन पातल की ओवर से हाई कोट में जनहित याचिका दायर की गई है याचिका पर गुर्वार को सुनवाई के बाद न्यायाधीश सुनील शुक्रे और न्यायाधीश अनील पांसरे ने राज्य सरकार और वन विभा को नोटिस जारी कर जवाब दायर करने के आदेश दिये याचिका करता ने कहा कि जंगल में गश्ट लगाते समय वह बागिन वन सड़क के बीच बैठी हुई थी वन रक्षक कुछ मजदूरों के साथ पैदल जा रही थी बागिन को बीच में बैठा दे कुछ देर के लिए दूरी पर नंतिजार किया कि इसी सिती में सड़क पार कर दूसरी दिशा में अपने गंदव्य तक पहुँचने के लिए उन्होंने जाडियों के पीछे की बैकल्पिक पकदंडी से जाने का फैसला किया छिपकर जाते समय जाडियों के पीछे कोई शिकार होने की सरसरी सुनते ही बागिन ने महाँ पर हमला बोल दिया जिसमें वन रक्षक की जान चली गए गट तीन से चार वर्षों में बागों के हमलों की घटनाएं लगातार बढ़ती ही जा रही है 20 नवेंबर 2021 को हुई इस घटना से पूर्वगर्चिरोली वन में बाग ने एक व्यक्ति पर हमला कर दिया था सुनवाई की बाद अदालत ने आदेश में कहा कि तमाम समस्याओं को देखते हुए वो पाई करने बहुत जरूरी है जंगली जानवरों को जंगलों के भीतर ही अतरिक प्राकृती भोजन उपलब्द करवाया जाना चाहिए इसके लाबा स्टाफ को सक्षम ट्रेनिंग दी जानी चाहिए रक्षकों को गले के चारों ओर के लिए प्रोटेक्टिव गाज और हत्यारों से लैस किया जाना चाहिए स्टी करमचारियों के हरताल अब तक जारी है स्टी के इतिहास में यह पहला अफसर है जब हरताल महीने भर से अधिक समय पर चल रही है इसे एक और जहां इस्टी को करोडों का नुकसान सहना कपड़ रहा है तो वहीं दूसरी और आम जंता की परेशानियों में लगातार बड़ातरी होती ही जा रही है इसी बीच गुरबार को और बारा करमचारियों को निलंबित किया गया इस तरह अब तक नाकपर बंडल में अब तक कुल 432 करमचारियों को निलंबित किया जा चुका है निलंबित की प्रकरिया सतरत रूप से जारी है लेकिन करमचारियों की माने तो यह रूटीन प्रकरिया है हरताल खत्म होने के साथ ही निलंबन भी वापस हो जाएगा यही वज़ा है कि करमचारी निलंबन की कारवाई को गम भीरता से नहीं ले रहे S.T. करमचारी के संगठनों से जुड़े लोगों का कहना है कि यह S.T. के इतिहास में पहली बार हो रहा है कि हरताल इतनी लंबी चल रही है हरताल की वज़े से आम आदमी को पिसना पड़ रहा है सरकार भी कोई सक्त कदम नहीं उठा रही लगता है कि न सरकार और नहीं करमचारी को आम जनता की फिक्र है दुबाली का पूरा सीजन निकल गया लोगों ने तरह तरह की परेशानियां चेली कभी S.T. को कोसा तो कभी सरकार को कोसा जनता का कहना है कि सरकार कोई थोस कदम क्यूं नहीं उठा रही मुगदर्शक की तरह हरताल होते देख रही है जब करमचारी उनके प्रस्ताफ को मानने को तयार नहीं तो फिर बीच का मार्क निकाला जाना चाहिए ताकि लोगों की आवा गमन की समस्या का समाधान हो सके कोरोना एक बर फिर खत्रे की घंटी बजाते हुए नसरा रहा है जिले में 22 दिन बाद संक्रमितों की संख्या बड़ी है अब तक 10 के भीतर रहने वाले संक्रमित गुरवार को 13 तक पहुँच गए इसके साथ ही प्रशासन नागरेकों से सतर्क रहने और कोवे नियमों का पालन करने की अपील की है जिले में करीब महिने भर से कोरोना मरीजों की संख्या कम होई है संक्रमितों का अकड़ा 10 से ज्यादा नहीं होने से राहत की सांस ली जा रही थी लेकिन गुरवार को आई रिपोर्ट में शेहरी भाग में 8 और ग्रामीन में 5 लोगों की रिपोर्ट पॉसिटिव आई बर्दमान में जिले में कुल आक्टिव केसिस त्रेपन है वहीं किसी भी बरीस की मौत नहीं हुई है डॉक्टरों का कहना है एक धन के दिनों में संक्रमन फैल सकता है इस हालत में मास्क अपयोग सभी नागरेकों ने अनिवारे रूप से करना चाहिए वहीं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अब भी ज़रूरी है देखने में आ रहा है कि दिवाली के बाद से जिले में करोना को लेकर लोगों में काफी लापरवाही बड़ी है अब तो कई लोग बिना मास्क लगाए ही भीड़ वाले इलागों में घूम रहे हैं खुद भी आपारी भी मास्क से परहेज करने लगे हैं जबकि दुकानों में तरह-तरह के लोग आते हैं करोना के नए वेरियंट को लेकर पहले ही सरकार ने एडवाईजरी जारी कर दी है इस वज़े से आविशक हो जाता है कि पहले से ही साबधानी बढ़ती जाए नागपर में वाहन पार्किंग को लेकर ट्रांस्पोर्टर ने साथी की मदद से सिक्योरिटी कंपनी के संचालक पर जान लिवा हमला कर दिया यह वारदात सदत्थाने के तहट सराफ चेमबर के पास हुई आरोपी अमनप्रीट सिंग निर्मल सिंग जसल बाबा बुद्दा जी नगड तदा अभीशेक रमेश खफ से बताया जा रहा है मिली जानकारी के मताबिक जसल का सराफ चेमबर के पास ट्रांस्पोर्ट कारेले है सराफ चेमबर के पास अरुन उपाद ध्याई के मालकी की जमीन है जमीन की निगरानी के लिए रौई की कमपनी के गाड तेनात है बताया जाता है कि कुछ दियों से वाहन की पार्किंग को लेकर जसल का विवाद चल रहा था आरोपियों ने गालियां देकर रौई पर हमला कर दिया उन्हें धक्का देकर जमीन पर गिरा दिया इस 26 नवंबर की राद साड़े बारा बजे जसल और खवसे से वाहन पार किये जाने को लेकर रौई का विवाद हो गया इसी विवाद में हमले में रौई गंबीर उसे जखमी हो गया उनके सिर पर गहरी चोट आई है सदर पुलिस ने अवंप्री जसल तथा अविशेक खवसे के खिलाफ हमला मारपीट धमकाने तथा गालियां देने का मामला दर्च किया रौई की हालत गंबीर होने पर पुलिस ने हत्या की प्रयास का मामला भी दर्च किया है आरोपियों को सदर पुलिस ने गिरफतार कर अदालत में पेश किया जहां से उनकी जमानत हो गई है जसल के खिलाफ पहले भी मारपीट तथा हमले का मामला दर्च होने का पता चला है सुब के प्राइम टाइम में बस इतना ही लेकिन अन्य खबरों के लिए बनरी आप हुमारे साथ